Hello my Orbit stars, welcome to analysisorbis। और आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं डायमेंशनल एनालिसिस। और जैसा कि आपको याद होगा, हम लोगों ने अपने पिछले क्लास में हमने पढ़ा था कि सिग्निफिकेंट फिगर क्या होते हैं, अनसर्टेनिटी क्या होती है, ये सारी चीज़ें हमने जानी थी। इवन अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप जो है वो वीडियो को पूरी देख लीजिए, जिससे कि हम लोग आगे जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे वो कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आएगी। ठीक है बेटा, तो चलिए आज की क्लास को हम लोग शुरू करते हैं और पढ़ते हैं डायमेंशनल एनालिसिस को। ठीक है, अब जब बात करते हैं डायमेंशनल एनालिसिस को तो एक्चुअल में देखो, ऐसे समझो डायमेंशन क्या होता है। आपने फिजिक्स में कभी ना कभी आपने डायमेंशन का वर्ड सुना ही होगा। ध्यान से देखिए, डायमेंशन में बेटा मेजरमेंट को जो है बेसिकली आप जब किसी भी क्वांटिटी की जब आप मेजरमेंट करते हो उसको हम लोग डायमेंशन कहते हैं। मतलब जैसे ऐसे समझो कि आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा वन डी, जिसे आप वन डायमेंशनल बोलते हो, टू डी टू डायमेंशनल, फिर आगे चल के आप जो है थ्री डी फोर, आप बात करते हो थ्री डी पिक्चर की, फोर डी की, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग थ्री डी तक ही बात करते हैं, ठीक है। वन डायमेंशनल मतलब क्या, जिसका सिर्फ और सिर्फ आप एक ही प्लेन ऑफ सरफेस से आप क्या कर सकते हो, मेजरमेंट कर सकते हो। Two D means basically two plane of surface से आप इसकी मेजरमेंट कर सकते हो, और three D means three plane of surface से आप मेजरमेंट करते हो, ठीक है। जिसमें कि हम लोग थ्री डी में बेसिकली हम लोग वैसे ऑब्जेक्ट्स को लेते हैं जिनमें कि हम लेंथ, ब्रेथ, हाइट, ये तीनों जो उसके आपके मेजरमेंट होती है, या यूँ कहो तीनों साइड्स जो है वो हम मेज़र कर सकते हैं। टू डी में बेसिकली लेंथ है हो गया, ब्रेथ हो गया, और वन डी में बेसिकली सिर्फ और सिर्फ आप लंबाई ही आप मेज़र कर पाते हो, ठीक है। तो डायमेंशन क्या होती है बेटा, आपके मेजरमेंट करने का जो तरीका, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या कहा गया डायमेंशनल एनालिसिस में कि जब हम कन्वर्जन करते हैं या चेंजिंग करते हैं of any particular quantity in terms of in terms of fundamental quantity is known as dimensional analysis. यानी आप कभी किसी पर्टिकुलर क्वांटिटी के मेजरमेंट को जब आप चेंज करते हो किस रूप में, फंडामेंटल क्वांटिटी के रूप में, ठीक है, या उस पे उसके बेस्ड जो भी यूनिट है उस वो यूज़ करके, तभी आप इसको क्या कहते हो, डायमेंशनल एनालिसिस कहते हो। एग्जाम्पल से देके समझाऊंगी, बिल्कुल समझ में आएगी। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं कि ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं ना आपको एक पॉइंट मार्क कर रही हूँ। मैं आपसे बोलूँगी बेटा यहाँ से यहाँ के बीच में कितनी डिस्टेंस होगी। अब कोई ऐसा बच्चा होगा जो हो सकता है मुझे सेंटीमीटर में आंसर दे, कोई बच्चा ऐसा होगा जो मिलीमीटर में आंसर दे, और कोई बच्चा ऐसा होगा जो बोलेगा मैम ये तो एक इंच है, ये कितना है, एक इंच है। अब एक बच्चे जिसने मुझसे कहा कि मैम ये जो डिस्टेंस है, ये इसके बीच की जो डिस्टेंस है, ये दो पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस है वह एक इंच है, तो जिस बच्चे ने सेंटीमीटर में जवाब दिया वह भी तो सोचेगा कि एक्चुअल में वन इंच जो ये बच्चा बोल रहा है तो और मैंने जो सेंटीमीटर में या मीटर में मैंने जो वैल्यू बताई है तो क्या हमारी वैल्यू जो है वो मैच करती है कि नहीं करती है। Because कि इसने तो सीधे सीधे भाई साहब इसके बोलने का तरीका और ये बंदा कोई बोल रहा है, मान लो सर्ट यहाँ पे कोई भी सर्टेन वो वैल्यू यूज़ कर रहा है और बोल रहा है इतना सेंटीमीटर, तो इसको रेक्टिफाई कौन करेगा? मैं करूंगी कि भाई साहब अगर आपने जो है आप इंच के फॉर्म में बोल रहे हो और आप सेंटीमीटर के फॉर्म में बोल रहे हो तो क्या ये आंसर सही है या फिर नहीं। तो बेसिकली इस बंदे को मुझे क्या बताना पड़ेगा, सेंटीमीटर की वैल्यू बतानी पड़ेगी, इस बंदे को मुझे इंच की वैल्यू बतानी पड़ेगी, एक ऐसी वैल्यू जो कि क्या हो, इक्वल हो। ठीक है, जैसे कोई बंदा, सिंपल सी बात है, कोई बंदा जो है मेरे को कह रहा है कि टू प्लस टू पर्सन जो है वो आए हुए हैं और कोई कह रहा है कि फोर पर्सन आए हुए हैं। ठीक है, अब कोई टू प्लस टू बोल रहा है, कोई फोर बोल रहा है, तो जाहिर सी बात है आप जानते हो कि ये जो वैल्यू है वो क्या है, एक दूसरे के इक्वल है, तभी तो आप बोलते हो कि हाँ जी सेम ही तो बात बोली गई है। बिल्कुल उसी तरीके से आपको वन इंच की वैल्यू जो है वो सेंटीमीटर में पता होनी चाहिए। तो ध्यान दीजिएगा बेटा, वन इंच की जो वैल्यू होती है सेंटीमीटर में वह कितनी होती है, टू पॉइंट फाइव फोर। ठीक है, टू पॉइंट फाइव फोर सेंटीमीटर। और अगर किसी ने मीटर में बता दी तो क्या हो गया, तो हम क्या करेंगे बेटा, इसमें जो है वो मीटर में चेंज करने के लिए ध्यान दीजिएगा हम क्या लिखेंगे, ज़ीरो पॉइंट, ठीक है, ध्यान दीजिएगा क्या होगा, ये जो डेसिमल जो है यहाँ से टू से जो डेसिमल है क्या हो जाएगी, शिफ्ट हो जाएगी। देखिए ध्यान से सुनिएगा, सेंटीमीटर से आप क्या कर रहे हो, मीटर में चेंज कर रहे हो, तो आपको पता है hundred centimetre is equal to one metre होता है। तो ये जो डेसिमल है ये कहाँ आ जाएगी, इधर, यहाँ से टू के बाद दो अंक और शिफ्ट कर जाएगी। तो आप बोलोगे दो, दो तो पहला डिजिट हो गया, दूसरा डिजिट क्या हो जाएगा, मैं बोलूँगी दूसरा जो डिजिट होगा वह ज़ीरो हो जाएगा, यानी आप लिखोगे ज़ीरो two five four metre, यानी वन इंच जो है बेटा उसकी वैल्यू मीटर में क्या होती है, zero point zero two five four metre. वहीं सेंटीमीटर में क्या करा, सीधे ये वैल्यू जो है इसमें क्या, ये वैल्यू यहाँ पे देखिए डेसिमल जो है वो क्या हो जाएगी, शिफ्ट हो जाएगी किस तरफ, आपके राइट साइड, ठीक है, और ये हो जाएगा 2.54 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से आप क्या कर रहे हो कि आपने एक डायमेंशन को, एक मेजरमेंट को आपने क्या किया, एक क्वांटिटी से आपने दूसरे क्वांटिटी में यानी दूसरे फंडामेंटल क्वांटिटी में आपने चेंज किया। जैसे ये देखो इंच जो है उसे हम आजकल इंटरनेशनली तो हम लोग यूज़ करते नहीं हैं, ये तो हमारे एंशिएंट टाइम में बहुत सारे लोग जो थे या यूँ को हमारे एंसेस्टर जो थे वो क्या करते थे, अलग अलग मेथड्स ऑफ मेजरमेंट यूज़ करते थे। जैसे कई बार आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो अपने ना कभी ग्रैंड पेरेंट्स वगैरह जो हैं उनसे बात करिएगा, वो लोग ना पहले क्या बोलते थे, पाव बोलते थे, एक पाव, दो पाव, ये पाँव नहीं है, ठीक है, पाँव पैर वाला नहीं, पाव, ठीक है। फिर पसेरी बोलते थे, ठीक है, फिर सेर बोलते थे, शेर नहीं सेर, ठीक है। तो ये सारे वर्ड जो है ना, ये हमारे यहाँ के लोग जो है किसी भी तरह के जो सामान होती थी उसका वेट अगर मेज़र करते थे बेटा, तो उसमें ये वर्ड जो है वो यूज़ किया करते थे। जैसे बोलते हैं पाँच सेर सामान, मान लो किसी ने बोल दिया पाँच पसेरी चावल, ठीक है, या फिर दो पाव, एक पाव आटा, ऐसे जो है वो वर्ड लोग यूज़ किया करते थे। अब सोच के देखो कि ये पाव, पसेरी, सेर, ये सब जो है हमारे लोकल एरिया में चलता है। आप कहीं अगर मान लीजिए कोई मेट्रो सिटी में चले जाओ, वहाँ पे कई लोग ऐसे होंगे जो इसके बारे में नहीं जानते होंगे। अपने इंडिया से बाहर चले जाओ तो भाई साहब ये तो वर्ड किसी ने सुना भी नहीं होगा। तो सोच के देखिए कि उसी तरीके से बेटा क्या था कि जितने भी अलग अलग कंट्री हैं या उस टाइम में जितने भी अलग अलग कंट्री थे उन सब के मेजरमेंट करने का जो तरीका था बेटा वो अलग अलग था, ठीक है ना। अब मैं आपको एक और बात बता देती हूँ कि अभी जैसे अभी आप जो है जब आप केक आप परचेस करते हो तो आपको केजी के हिसाब से बोला जाता है, जैसे टू हंड्रेड फिफ्टी ग्राम्स वाला या फिर हाफ के जी, एक के जी, दो के जी, तीन के जी का ऐसे केक होता है, ठीक है। मैं आपको बता रही हूँ कि बहुत टाइम पहले क्या था ना कि लोग ना पाउंड के हिसाब से बोलते थे, एक पाउंड, दो पाउंड, तीन पाउंड ऐसे बोलते थे कि, और जो ऑर्डर लेने वाले, जो बेकरी वाले जो होते थे ना, वो इसी जो वर्ड होती थी, इसी यो, यो कहो कि इसी यूनिट के हिसाब से वो ऑर्डर लेते थे कि अरे भाई साहब फलाने जो है ना उनका ना तीन पाउंड का केक बनेगा उनके लिए, चार पाउंड का केक बनेगा। मतलब कि ये तीन पाउंड या फिर चार पाउंड की अगर बात करें ना तो ये मेजरमेंट जो है, ध्यान दीजिएगा, एक पाउंड इज इक्वल टू होता है four hundred 53.6 ग्राम, यानी कि आधा किलो से भी कम। बेसिकली आप क्या कहते हो, आप बोलते हो कि 500 ग्राम को आप हाफ के जी बोलते हो ना बेटा जी, ठीक है। तो ये वाला जो मैटर जो था ना वो अपने यहाँ के लोगों के समझ के बाहर था। अब धीरे धीरे जो है हम लोग अपने यहाँ का या यूँ कहो इंटरनेशनली जो एक्सेप्टेड यूनिट है उसको हम लोग यूज़ करना शुरू कर दिए। इसीलिए अब आप जब भी जाते हो केक का ऑर्डर वगैरह लेने तो आपसे पूछा जाता है हाफ के जी, एक के जी, दो के जी, तीन के जी, कितने का आपको बनवाना है। पहले के टाइम में लोग पाउंड का यूज़ करते थे, ठीक है। अब उसी तरीके से कई जगह पे लोग आउंस का यूज़ करते थे। ध्यान दीजिएगा, one gram is equal to होते हैं बेटा zero point zero three five three ounce, ठीक है। अब ये जो है देख सकते हो कई सारे ऐसे मेजरमेंट हैं, ठीक है ना, कई सारे ऐसे मेजरमेंट हैं जिनको आप फंडामेंटल क्वांटिटी के रूप में यूज़ करते हो, ठीक है। तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डायमेंशनल एनालिसिस कहते हैं। I hope कि ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। ध्यान से देखिएगा, one inch is equal to कितने, यहाँ पे 2.54 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे यही यूनिट कन्वर्जन फैक्टर जो है हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। ओके, चलिए, तो यहाँ पे बेसिकली ध्यान देंगे कि क्वांटिटी रिक्वायर्ड, जो आपको क्वांटिटी चाहिए उसको अगर क्या करना, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो क्वांटिटी दी गई है वो और into conversion factor. Conversion factor जो है वो क्या रहा बेटा, ध्यान दीजिए कि ये बेसिकली कि वन इंच, आ, नहीं मैंने तो यहाँ पे लिख रखा है ना, हाँ, one inch is equal to zero point zero two five four metre. आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर सेंटीमीटर की बात की जाए तो जी हाँ, one inch is equal to two point five four centimetre भी आप यूज़ कर सकते हो। अब मान लो किसी ने आपसे बोल दिया कि भाई साहब मेरी जो हाइट है ना, सपोज, सपोज, सपोज आपसे किसी ने कह दिया कि मेरी हाइट जो है ना, या फिर मान लो वन कोई है उसकी हाइट ना मान लीजिए बीस इंच है, कितनी है बेटा, बीस इंच, ठीक है। तो आप सिंपल सा काम क्या करोगे, बीस इंच में या बीस इंच में आप, हाँ बीस इंच में बेसिकली आप ये वाला हिस्सा जो है इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए और जो रिजल्ट आएगा उतने सेंटीमीटर हो जाएगा वो, ठीक है। और उतने सेंटीमीटर को आप मीटर में चेंज कर लीजिए, ये कर सकते हो ना, बिल्कुल यही जो है बेटा क्या है, डायमेंशनल कन्वर्जन आपका कहलाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे ध्यान देंगे कई सारे ऐसे कन्वर्जन फैक्टर्स जो है दिए गए। जैसे यहाँ देखिए one angstrom is equal to ten to the power minus eight centimetre, जबकि मीटर में आप चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा बेटा, पावर जो है वो आपकी टू, ये ten to the power two जो है मीन्स हंड्रेड वैल्यू से ये इंक्रीज हो जाएगी, यानी कि ten to the power minus ten metre. वहीं आप देख सकते हो KG, centimetre, kilometre, KG, gram, ये सब के पावर कन्वर्जन जो है बेटा दिए गए हैं। आपको बस एक काम करना है कि एक दो बार जो है इसके प्रैक्टिस कर लेनी है, क्योंकि जब आप इस चैप्टर से रिलेटेड जब आप क्वेश्चन जब आप करोगे ना बेटा, चाहे वह फिजिक्स के हो या फिर chemistry के हो, जब भी कभी यूनिट कन्वर्जन वाला मामला आएगा तो आप अटक सकते हो। तो इसलिए आप बच्चे जो है इसको इग्नोर कर देते हो, तो बेटा इग्नोर मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। ये हर तरह के जो आपके बोल सकते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग आप जब करते हो ना, प्रॉब्लम को जब आप सॉल्व करते हो उस दौरान ये आपकी बहुत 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 ज़्यादा मदद करता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशंस को पढ़ते हैं। क्यों ज़रूरी है ये पढ़ना? तो ऐसे समझ लो कि देखिए हमारे इस धरती पे कई तरह के नेचुरल फेनोमेना होते हैं, ठीक है, और उन नेचुरल फेनोमेना को समझने के लिए आप क्या पढ़ते हो? फिजिक्स पढ़ते हो, या यूँ कहो कि फिजिक्स जिसमें आप कई ऐसे फंडामेंटल लॉज जो है वो पढ़ते हो, उसके बेसिस पे आप हमारे नेचर में होने वाली हर एक नेचुरल फेनोमेना का क्या करते हो, पता लगाते हो कि कौन सी घटना क्यों, कैसे और किस वजह से हो रही है, ठीक है। उसी तरीके से बेटा आपके chemistry की दुनिया में कोई भी केमिकल या कोई भी कंपाउंड या कोई भी मॉलिक्यूलर स्पीशीज़, ध्यान दीजिएगा जब मैं बात करूं बेटा मॉलिक्यूलर स्पीशीज़ की तो आप समझेंगे, मॉलिक्यूलर स्पीशीज़ की तो आप समझेंगे कि मैं बात कर रही हूँ किसी atoms, particular atoms, elements, compound, ठीक है, इसकी मैं बात कर रही हूँ, ओके। तो किसी भी मॉलिक्यूलर स्पीशीज़ की किस तरीके से उसके बिहेवियर है, वह किस तरीके से आपस में इंटरैक्ट करते हैं, ये सारे अगर फेनोमेना को अगर समझना है बेटा तो आपको लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन जो है वो पढ़ना पड़ेगा, जिसमें आप बेसिकली चार से पाँच लॉज जो है वो पढ़ते हो। और जब उसको आप समझते हो, या यूँ कहो जब आप इस लॉज को समझ लेते हो, देन आफ्टर आप chemistry को समझ पाने में बेटा और भी ज़्यादा आपको आसानी होती है, ठीक है। ये कुछ ऐसा है कि जैसे ही आप हमारे साथ जुड़ जाते हो, हमारे analysisorbis के साथ जैसे ही आप जुड़ जाते हो, आपकी कंसेप्ट क्लैरिटी जो है बेटा वो दिन प्रतिदिन जो है वो बढ़ती जाती है। और अगर मैं कहूँ आपसे कि अभी तक आपको मेरी बताई हुई बातें जो है वो समझ में आ रही है, वीडियो अच्छी लग रही हो, तो भाई साहब ज़रा शर्माइए मत और प्लीज़ जो है लाइक का बटन दबा दीजिए। और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और फिर चलिए तो बात करते हैं किसकी, law of conservation of mass की, ठीक है। क्या है law of conservation of mass? बहुत ही सिंपल सा है, समझेंगे इसको।
कि ये कहता है कि बेसिकली कभी भी एकदम इसका एक सिंपल सा फंडा है। क्या फंडा है? मास, देखो यहाँ पे दो बार रिपीट हो गई है तो प्लीज़ थोड़ा सा मुझे ये करना, माफ़ करना इसके लिए। Mass of reactant is equal to mass of product. Ma'am समझ में नहीं आया, एग्जाम्पल दोगे क्या? हाँ जी बेटा बिल्कुल एग्जाम्पल दूंगी, ध्यान से सुनना, ठीक है। ये रहा, ये तुमसे कहता है कि कभी भी केमिकल रिएक्शन जब होती है, ठीक है, इन केमिकल रिएक्शन, रिएक्शन को बेसिकली हम किस नाम से बुलाते हैं? रिएक्शन का मतलब होता है बेटा चेंजेस। क्या होती है? चेंजेस। चेंजेस हुई तो ही बोलेंगे रिएक्शन हुई है। मैम चेंजेस किस में? तो ध्यान दीजिए, जब किसी मॉलिक्यूलर स्पीशीज के बेटा शेप में, साइज में, कलर में, ओडर में, फिजिकल स्टेट में अगर, या फिर उनके टेम्परेचर में, प्रेशर में, इन सब में अगर चेंजेस या, या फिर किसी एक में भी चेंजेस हो रही है, मतलब कि वहाँ रिएक्शन हो रहा है, ठीक है। तो रिएक्शन का मतलब बेसिकली होता है चेंजेस। ओके, बहुत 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 सिंपल, बहुत सिंपल भाषा में बता रही हूँ। अब ध्यान दीजिए कि कोई भी रिएक्शन होता है तो इसमें एक होता है स्टार्टिंग प्रोडक्ट बेटा, ठीक है, और एक होता है, यूं कहो एक स्टार्टिंग मटेरियल होती है और एक एंडिंग प्रोडक्ट होता है। क्या होता है बेटा? प्रोडक्ट होता है। स्टार्टिंग जो मटेरियल होती है बेटा, इसे आप रिएक्टेंट कहते हो। क्या कहते हो? रिएक्टेंट कहते हो। और इस प्रोडक्ट को तो प्रोडक्ट ही बोलेंगे, ठीक है। अब ऐसे समझो कि आपने ना, आपको खानी है मैगी, ठीक है, आपको खानी है मैगी, और ये रहा, मान के चलो, थोड़ा सा मान लो, मेरे लिए मान लो कि ये जो है ये आपकी प्यारी मैगी है, मैगी का ये पैकेट है, ओके। तो ये मैगी का पैकेट जैसे ही आप बाहर से आप खरीद कर लाए, ये क्या है बेटा? ये एक रिएक्टेंट है, ठीक है। अभी ऐसा नहीं, अगर तुमको कच्चा मैगी पसंद है तो भाई चलो बहुत अच्छी बात है, बट जनरली जो सभ्य लोग होते हैं वो क्या करते हैं, इस मैगी को पका करके फिर खाते हैं, ठीक है। तो हुआ ये कि इस मैगी को आपने क्या करा, आपने पकाया। भाई साहब जो भी आपको डालनी है, जो भी डालनी है आप नॉर्मली ही बना दो, लेकिन कम से कम हीट तो दोगे ना, ठीक है। हीट दे दिया, वाटर दे दिया, मसाले वसाले सब कुछ ऐड कर दिए और आपका जो है गर्मा गर्म मैगी जो है वो खाने के लिए तैयार हो गया। इस बोल में गर्मा गर्म मैगी जो है ये आपने चम्मच रखा है, यहाँ पे देखो गर्मा गर्म मैगी जो है वो खाने के लिए तैयार है, ठीक है। तो ये क्या रहा, ये था आपका रिएक्टेंट, मतलब कि स्टार्टिंग मटेरियल। और ये जो बनके जो हॉट मैगी जो तैयार हुआ, हॉट मैगी जो तैयार हुआ, ये है आपका प्रोडक्ट। अब मेरे को ज़रा सोच के बताना बेटा कि जब एक पैकेट मैगी तुम बनाओगे तो ऐसा तो नहीं है ना कि बढ़ करके दो पैकेट हो जाएगा, हाँ जी, ऐसा होगा क्या? नहीं, बिल्कुल भी नहीं होने वाला। यानी कि जितना तुमने मैगी बनाया था उतना, अब वो बात अलग है कि तुम्हारे सिबलिंग्स जो है वो चुरा करके तुमसे खा लें, वो बात अलग है, ठीक है ना, कि तुम भाई साहब बना करके जस्ट तुमने टेबल पे रखा और तुम बोले भाई साहब मैं तो जा रही हूँ फ्रिज में से एकदम ठंडा ठंडा जो है कोल्ड ड्रिंक निकाल कर लाऊँगी, गर्मा गर्म मैगी और ठंडा ठंडा कोल्ड ड्रिंक जो है वो पीऊँगी। जैसे ही तुम गए वैसे ही पता चला आके देख रहे हो तुम्हारा मोए मोए हो गया। तो वो बात अलग है, लेकिन हुआ क्या, जितना तुम्हारा रिएक्टेंट होता है बेटा उतना ही प्रोडक्ट बनता है। और laws of conservation of mass यही बात को कहता है, ठीक है, कि चाहे इसमें कोई कभी भी रिएक्शन जो है वो क्लोज सिस्टम में जब हो रहा है तो mass of the system remains constant. क्या होगी? कांस्टेंट होगी, फिक्स रहेगी over the time. Regardless the process acting inside the system, this law implies mass cannot be created or destroyed in a chemical reaction. मतलब ये लॉज ऑफ कंजर्वेशन ऑफ का mass, laws of conservation of mass का जो रूल है, ये यूँ कहो लॉ है, वो ये कहता है कि मास न तो क्रिएट होती है ना ही डिस्ट्रॉय होती है, ठीक है। इसीलिए इसी के अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, जब भी कभी याद करो क्लास टेन में तुमने बैलेंसिंग सीखी थी, बैलेंसिंग ऑफ केमिकल रिएक्शन तुमने सीखा था, बैलेंसिंग ऑफ केमिकल रिएक्शन। देखो बेटा, मेरा जो है वो शुरू से फंडा रहा है कि जहाँ कहीं भी मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें रिकॉल कराना है, मैं रिकॉल कराती हूँ कि तुमने इस चीज़ को कहाँ पढ़ा है, ठीक है। इसी तरीके से मैं अपने बच्चों को जो है रिकॉल करा करा के जो है वो ध्यान में, मैं मतलब तुम भूल जाओ, मैं तुम्हें भूलने नहीं दूंगी, ठीक है। तुम लाख कोशिश कर लो भूलने की, मैं तुम्हें भूलने नहीं दूंगी, ठीक है ना। चलिए अब जो है यहाँ पे बातें करें किसके बारे में, इसको जो है ध्यान दीजिएगा, इस लॉ को किसने बताया था सबसे पहले, तो एंटोनी लेवोजियर ने 1789 में, और ये one of the fundamental principle है आपकी chemistry का, जो कि it forms the basis of stoichiometry. Ma'am stoichiometry क्या होती है, ध्यान दीजिएगा बेटा कि बेसिकली कौन-कौन से एलिमेंट, जैसे कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, फॉस्फोरस है, लिथियम है, फिर उसके बाद बेरिलियम है, और भी कई सारे जो हैं, मान के चलो बहुत सारे, यूं कहो 118 एलिमेंट्स जो है बेटा वो तुम्हारे पीरियोडिक टेबल में हैं। अब वो आपस में किस तरीके से आपस में इंटरैक्ट होंगे, किस तरीके से आपस में मिलके, किस कॉम्पोजिशन में, किस प्रपोर्शन में आपस में मिल करके ये किसी पर्टिकुलर कंपाउंड का फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है, वही स्टोकियोमेट्री होती है, जहाँ पे आप नंबर ऑफ एटम्स को के बारे में आप बोलते हो कि इतने नंबर ऑफ एटम्स जो है वो इस पर्टिकुलर नंबर ऑफ एटम के साथ मिलेगा तो आपस में मिल करके ये क्या बनाएंगे, ये सर्टेन केमिकल कंपाउंड बनाएंगे। फॉर सपोज तुमने कहा मैम आपको पता है हाइड्रोजन के दो एटम और ऑक्सीजन के दो एटम मिल करके ना आपके वाटर बनाते हैं। मैंने बोला अच्छा जी, मतलब ये तुमने मुझे क्या बताया, तुमने मुझे स्टोकियोमेट्री बताई, ठीक है, जहाँ पे आप क्वांटिटीज ऑफ सबस्टांस आप बताते हो कि कितने क्वांटिटीज ऑफ आपके केमिकल सबस्टांस जो है वह किसी केमिकल रिएक्शंस में इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। चलिए लॉज ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शंस की बात कर लें, ये क्या होता है? तो लॉज ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन को जिसे हम लॉज ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन भी बोलते हैं, कांस्टेंट प्रोपोर्शन मतलब ध्यान दीजिएगा, चाहे वर्ड कांस्टेंट हो या फिर डेफिनेट हो, इन दोनों का मतलब एक ही होता है, फिक्स्ड मीन्स नो चेंजेस, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया, ये लॉ ये कहता है कि chemical compound always contain its component element in fixed ratio by mass regardless its a source और it was prepared. For example ध्यान दीजिएगा, ये कहा गया कि वाटर जो है ऑलवेज, कहीं पे भी तुम वाटर अगर लेते हो तो वाटर जो है वो ऑलवेज कंसिस्ट करेगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के molecule in the ratio of two is to one, जहाँ पे हाइड्रोजन के दो एटम और ऑक्सीजन के दो एटम जो है वो मिलेंगे। No matter where the water comes from, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम पानी कहाँ से ला रहे हो, मतलब तुम अपने घर से ला रहे हो, अपने नल, अ, बोलते हैं ना, अपने नल से, नाले से, समुंदर से, कहीं से भी उठा के ला रहे हो, उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो प्रोपोर्शन होगा वह टू इज टू वन का ही होगा। ये कहता है लॉज ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन। बात समझ में आई बेटा? और इस लॉ को सबसे पहले जोसेफ प्राउस्ट ने 1794 में प्रपोज करा था और यह भी आपका एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है स्टोकियोमेट्री का। हम स्टोकियोमेट्री का कैसे? अरे बेटा जी ये देखो ना, ये रेशियो बता रहा है तो कहीं ना कहीं आपसे ये बताया ना, जैसे देखो सुनो, ऐसे समझो कि तुमसे कहा गया कि एक, ये देखो, आ, कार्बन है और हाइड्रोजन है, आपस में कंबाइन होते हैं वन इज टू फोर के रेशियो में। क्या कहा गया कि सर्टेन कोई केमिकल सबस्टांस है, कोई केमिकल सबस्टांस है, ठीक है, केमिकल सबस्टांस है जिसमें क्या है कि कार्बन और हाइड्रोजन जो है वो वन इज टू फोर के रेशियो में कंबाइंड है। तो तुम क्या बोलोगे, पहला वाला जो है वो मेरा कार्बन के लिए, दूसरा वाला हाइड्रोजन के लिए। तुम फॉर्मूला लिख दोगे सी एक हाइड्रोजन चार, बोले तो ये मेरा कौन सा है, मीथेन है। बात समझ में आई? तो कहीं ना कहीं यहाँ से तुमको स्टोकियोमेट्री पता चली कि नहीं पता चली? चली ना। चलिए आगे बात करते हैं लॉज ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। क्या है भाई सब मल्टीपल प्रोपोर्शन क्यों बोल रहे हैं? तो ध्यान दीजिएगा, ये लॉज ये कहता है कि when two elements combine to form more than one compound, ठीक है, the masses of one element that combined with the fixed masses of the other element are in the ratio of small whole number. Ma'am ये कुछ समझ में नहीं आया।
कोई बात नहीं, ध्यान दीजिएगा, अभी समझ में आ जाएगा। ओके, चलिए <clears throat> सॉरी, यहाँ ध्यान दीजिए। एग्जाम्पल के लिए कहा गया कि मान लीजिए कार्बन जो है वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है। एक आपका, आपने एक, आपने क्या ले लिया, आपने एक एलिमेंट, आपने कार्बन ले लिया, दूसरा आपने ऑक्सीजन ले लिया, ये दोनों आपस में कंबाइन हो रहे हैं। कंबाइन होकर के ये बनाते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। ध्यान दीजिए, दो ही एटम्स जो है वो कंबाइन होकर के मोर देन वन कंपाउंड जो है वो बना रहे हैं, यानी एक से ज़्यादा कंपाउंड बना रहे हैं। अब यहाँ ध्यान दीजिए, कार्बन मोनोऑक्साइड में मास ऑफ ऑक्सीजन जो है वो कंबाइन होता है कार्बन के साथ, तो रेशियो होती है आपकी one is to one. Okay, और वहीं जब कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्मेशन होती है तो उस दौरान ऑक्सीजन जो कंबाइन होता है किसके साथ, combine with the same mass of carbon. Carbon fix है बेटा, कार्बन जो है वो यहाँ पे फिक्स है। चेंज कौन हो रहा है, चेंज कौन हो रहा है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का प्रोपोर्शन चेंज हो रहा है। ध्यान दीजिएगा, कार्बन का जो यहाँ पे है वो सेम है, बट ऑक्सीजन जो है वो प्रपोर्शन उसका चेंज हो रहा है। यहाँ पे वन था, यहाँ क्या हो गया बेटा, टू हो गया। ठीक है, तो इस लॉ को सबसे पहले बेटा जॉन डाल्टन ने अर्ली नाइनटीथ सेंचुरीज में जो है बेटा वो क्या करी थी, प्रपोज करी थी। और ये जो है आपके एटॉमिक थ्योरी के डेवलपमेंट में ये बहुत ही क्रूशियल रोल जो है वो प्ले करता है। ओके, पांच जो आपका, सॉरी ये फोर्थ लॉ हो जाएगा। ठीक है, फोर्थ लॉ बेटा आपका कहता है गे लुसैक गैशियस वॉल्यूम। ठीक है, गे लुसैक ऑफ गैशियस वॉल्यूम ये कहता है कि जब आप गैशियस, व्हेन गैशियस, ध्यान दीजिएगा गैशियस कहा गया है, गैस नहीं कहा गया, यानी कि एक से ज़्यादा गैस कंबाइन होते हैं, आर इन, ठीक है, are produce in a chemical reaction. When gases combine और produce in a chemical reaction, जब गैसेस आपस में कंबाइन हो रहे हैं या फिर किसी केमिकल रिएक्शंस में प्रोड्यूस हो रहे हैं, they do so in simple whole number ratio by volume provided all gases at the same temperature and a pressure. मतलब कि ये जो है आपके हो, क्या होगा कि इनका जो रेशियो जो होगा बेटा, इन गैसेस का जो रेशियो होगा, वॉल्यूम, ध्यान दीजिए ना, whole number ratio by volume, ठीक है, of all gases are at the same temperature. Same temperature पे बेटा इनका जो रेशियो होगा किसका, ध्यान दीजिए, नंबर ऑफ मोल्स और नंबर ऑफ वॉल्यूम्स ये सेम होंगे। जैसे V one by N one, V two by N two, V three by N three, कब, at a same temperature and pressure. जब सेम टेम्परेचर सेम प्रेशर हो तो उन गैसेस के नंबर ऑफ मोल्स और नंबर ऑफ वॉल्यूम्स का जो रेशियो होगा बेटा वह इक्वल होगा। जैसे मान लीजिए गैस वन, गैस टू और गैस थ्री, ये जो है किसी केमिकल रिएक्शन में, सर्टेन केमिकल रिएक्शन में क्या हो रहा है बेटा, फॉर्म हो रहे हैं, प्रोड्यूस हो रहे हैं बेसिकली। और मान लीजिए कि टेम्परेचर और प्रेशर जो है वो क्या है, इक्वल है, तो उस दौरान इनका जो नंबर ऑफ मोल्स और नंबर ऑफ वॉल्यूम्स का जो रेशियो होगा इन तीनों गैसेस का, यानी कि V one N one, V two N two, V three N three, ये क्या होंगे बेटा, इक्वल होंगे। बात समझ में आई? चलिए आगे बढ़ते हैं और इस लॉ में ध्यान दीजिएगा, ये क्या कहता है, that the volume of reacting gases and their simple whole number ratio are directly related, एक दूसरे से डायरेक्टली रिलेटेड होंगे, ठीक है। For example when hydrogen gas react with the chlorine, ठीक है, form hydrogen chloride, the volume of a hydrogen and the chlorine gases that reacts to one is to one. ध्यान दीजिए यहाँ पे H2 लिया, Cl2 लिया और ये बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, टू एच सी एल। तो सेम टेम्परेचर पे बेटा इनका जो मोल्स और वॉल्यूम का जो रेशियो होगा वह क्या होगा, सेम होगा। और इसको सबसे पहले किसने बताया था, फ्रेंच केमिस्ट थे जिनका नाम था Joseph Louis Gay Lussac, okay, eighteen eighty, sorry, eighteen hundred eight में, ओके। और ये जो है आगे चल के जो है एवोगाड्रोज लॉ के बोल सकते हैं, एवोगाड्रोज लॉ जो थी उसके डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया और कॉन्सेप्ट ऑफ मोल को समझने में मदद करी, ठीक है। अब जो है आ जाता है आपका, उम, यहाँ पे सॉरी नंबरिंग गलत हो गई है, ये फिफ्थ हो जाएगी बेटा, ठीक है। एवोगाड्रोज लॉ क्या कहता है? एवोगाड्रोज लॉ ये बोलता है कि equal volume of gases at the same temperature and same pressure contain equal number of molecule, या यूं कहो इक्वल नंबर ऑफ मोल्स। यानी कि ध्यान दीजिए कि वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा, मोल्स हो जाएगा, मोल्स ऑफ सर्टेन सबस्टेंस। कब? जब टेम्परेचर सेम हो, प्रेशर सेम हो, ओके। और इस लॉ में बात करते हैं कि at a constant temperature and pressure volume of a gas is directly proportional to the number of the moles of the gas, यानी वॉल्यूम घटेगा, सॉरी वॉल्यूम बढ़ेगा, नंबर ऑफ मोल्स बढ़ेंगे, वॉल्यूम घटेगा, नंबर ऑफ मोल्स घटेंगे। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया, if you have a container filled with a certain volume of gas at a certain temperature and a pressure, doubling the number of moles of gas will double the volume of the gas. जैसे ही आपने नंबर ऑफ मोल्स को डबल किया, वॉल्यूम भी डबल हो गया, यानी जैसे आपने नंबर ऑफ मोल्स बढ़ाया, वॉल्यूम भी बढ़ गई, ठीक है। बट इस दौरान आपको ये ध्यान रखना है कि टेम्परेचर और प्रेशर जो है आपका कांस्टेंट रहना चाहिए, मतलब इनमें नो चेंजेस, कोई चेंजेस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसको सबसे पहले अमीदियो एवोगाड्रोज ने 1811 में प्रपोज करा था और ये एक आपके फंडामेंटल गैस लॉ है किसमें, chemistry में, जिसकी मदद से आप गैसेस के बिहेवियर को आप क्या करते हो, समझ पाते हो, ओके।
अब जो है बेटा ध्यान देंगे लॉज ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शन, और ये जो है आगे की चीज़ें हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। एंड I hope कि आपको अब आज की जो क्लास है वो अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। एंड, uh, वैसे देखा जाए तो बहुत बड़ा नहीं है, चलो खैर बहुत बड़ा नहीं है, हम लोग नेक्स्ट क्लास में भी डील कर लेंगे, ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, और मैं आपसे, आपसे ये कहूँगी कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है बेटा, आपको कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आ रहे हैं, तो अभी भी देर नहीं हुई है बेटा। आपको पता होना चाहिए कि यूट्यूब पे आपको सिर्फ और सिर्फ थर्टी फर्स्ट मई तक ही आपको यहाँ पे फ्री में वीडियो जो है अवेलेबल हो पाएंगे। तो अगर आप हमारे साथ जो है, सिंपल सी बात है, आप पिछले साल जो गलती किए, मैं जानती हूँ वो गलतियाँ फिर से रिपीट नहीं करना चाहोगे, है ना। तो फटाफट से बेटा हमारे अंजनेय बैच में इनरोलमेंट ले लीजिए। इनरोलमेंट लेने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले हमारे ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और वहाँ से आप कोर्स वाले सेक्शन में जा कर के इनरोलमेंट ले सकते हो। और अगर आप अभी पीसी यूज़ कर रहे हो, लैपटॉप यूज़ कर रहे हो, देन आपको सीधे सीधे एक काम करना है कि आपको आ जाना है हमारी वेबसाइट एनालिसिस ऑर्बिस पे आप आ जाओगे, ठीक है। और उसके बाद आपके सामने ये इंटरफेस खुल जाएगा। देन आफ्टर आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, एक्सप्लोर कोर्सेज और कोर्सेज का जो ऑप्शन है, इसमें से किसी एक पे भी आप क्लिक करोगे आप रिडायरेक्ट हो जाओगे इस पेज पे, आपके सामने खुल जाएगा बेटा ये इंटरफेस। आप देख सकते हो Anjaneya batch for dropper NEET 2025 candidate, इस पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो बहुत बहुत नॉमिनल प्राइस में बेटा आपको आपके neet 2025 के एग्जामिनेशंस के लिए जो भी एसेंशियल एलिमेंट्स रिक्वायर्ड है सब आपको एक ही जगह, एक ही प्लेटफॉर्म पे बेटा अवेलेबल है। आपको इधर उधर कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं है। एक बार आपने इनरोलमेंट ले ली मतलब कि समझ लो कि वन स्टॉप सॉल्यूशन आपको यहाँ मिल जाता है। यहाँ पे डिटेल आपकी कवरेज होती है, नीट एग्जाम्स टॉपिक के रिलेटेड कॉम्प्रहेंसिव आपको क्लास यहाँ पे मिलती है, रेगुलर डाउट सॉल्विंग मिलती है, चैप्टर ट्रैकिंग जो है यहाँ पे आपको लिंक मिलता है, जिसके बैच ट्रैकिंग लिंक बेसिकली हम लोग उसे कह सकते हैं, जिसपे कि आप क्लिक करके जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने एक एक्सेल शीट खुल जाएगी और इस मदद से आप किस पर्टिकुलर डेट को कौन से टॉपिक की पढ़ाई हुई थी वो आप ट्रैक कर सकते हो। आपको जब भी किसी भी टॉपिक की आपको रिवीजन करनी है, दोबारा क्लास देखनी है, कोई क्लास मिस हो गई थी वो देखना है, आप इस पर क्लिक करके आराम से अपने लेक्चर को जो है वो एक्सेस कर सकते हो बिना अपने टाइम को बर्बाद किए हुए। और साथ में आपको यहाँ पे वीकली टेस्ट का ऑप्शन तो मिलता ही है, साथ में बहुत सारी चीज़ें आपको बोलते हैं ना यहाँ पे टिप्स, ट्रिक्स और पर्सनल गाइडेंस बेटा। और जब आप हमारे साथ लाइव क्लास कर रहे होते हो उस दौरान सबसे अच्छी बेहतरीन फीचर आप बच्चों के लिए है कि हैंड रेज का सिस्टम है। क्लास के दौरान अगर आपको मान लो क्लास करते हुए कोई डाउट अगर आ रही है तो आप क्या करोगे, आप वहीं पे हमसे जो है हैंड रेस करोगे, मैं आपको कॉल पे इनवाइट करूंगी और उसी लाइव, अ, क्लास में हम लोग आपके डाउट को सुनेंगे और आपके डाउट को सॉल्व करेंगे। मतलब कि एक होते हैं ना कि डाउट के साथ आगे बढ़ने का तो सवाल ही नहीं उठता है। तो फटाफट से जो है बेटा जी इनरोलमेंट ले लीजिए, क्योंकि आप जानते हो थर्टी फर्स्ट मई तक ही टाइम बचा हुआ है। तो फटाफट से इनरोलमेंट ले लीजिए। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ इस पर आपको क्या मिल पाएगा, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन लेक्चर मिल पाएंगे। आपको यहाँ मिलता है टेलीग्राम ग्रुप का लिंक, जिस पे आप जुड़ करके हमारे साथ बेटर कम्युनिकेशन जो है कर सकते हो। वहाँ पे और भी कई सारे डी पी पीज़ वगैरह जो हो गए, नोट्स वगैरह वहाँ से भी एक्सेस कर सकते हो। ओके, और अगर आप ऐप से जो है इनरोलमेंट ले रहे हो और मान लो अगर किसी तरह की अगर प्रॉब्लम आती है तो वहाँ देखना चैट विद अस का ऑप्शन होगा, वहाँ से आप हमसे जो भी अपनी क्वेरीज है वो पूछ सकते हो। हमारी team as soon as possible आपको रिप्लाई कर देगी। और यहाँ पे अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो कॉन्टैक्ट अस, कॉन्टैक्ट अस का ये ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आप जा करके आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और हमारी टीम जो है आपको रिस्पॉन्स करेगी। और इसके अलावा आपके पास एक और ऑप्शन है, और वो ऑप्शन क्या है, तो वो ऑप्शन ये है कि आप हमें at the rate analysis Orbis, एक minute, yes, at the rate analysis Orbis हमारी इंस्टा आईडी है, इस पर आप हमें जाके फॉलो कर लीजिए। वहाँ पे भी आप हमको डीएम कर सकते हो और वहाँ पे मैं पर्सनली आपको जवाब देती हूँ, ठीक है। और तो इस तरीके से जो है मैंने आपको प्रोसेस बता दिए, आपको किस तरीके से इनरोलमेंट लेनी है। पिछले जो भी सेशन में आपकी गलतियाँ हुई वो गलतियाँ बार बार फिर से रिपीट ना हो, तो इसके लिए आपको जो है बेटा कंप्लीट मेंटरिंग और बोलते हैं ना एक गाइडेंस चाहिए जो कि आपके एग्ज़ाम के एंड डे तक, यूँ को एग्ज़ाम के दिन तक रहे, और वो आपको एनालिसिस ऑर्बिस जो है वो प्रोवाइड करवाता है। तो बेटा जी फटाफट से इनरोलमेंट ले लीजिए। I hope कि आपको आज की क्लास जो है वो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए हो तो। और आपको क्या कुछ अच्छा लगा और कहाँ पे आपको पर्सनली प्रॉब्लम होती है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।